ओम शांति। ओम शांति। ओम शांति। राजयोग अर्थात परमात्मा से अपना कनेक्शन जोड़ना। संसार में अब आध्यात्मिक शक्ति की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आसन प्राणायाम भी चलते रहें और आध्यात्मिक वाइब्रेशंस भी चारों ओर फैलते रहें, ताकि भौतिकता का प्रभाव तेज़ी से समाप्त होता जाए, क्योंकि भारत में भी वेस्टर्न कल्चर के प्रभाव ने यहाँ के युवाओं को विकृत कर दिया है। वो गलत मार्ग पर जा रहे हैं और इससे उनको डिप्रेशन हो रहे हैं। मन की गति फास्ट हो गई है, कई निराश रहते हैं, कईयों को सफलता नहीं मिलती। तो हमें बहुत अच्छे स्पिरिचुअल वाइब्रेशंस चारों ओर फैलाने हैं ताकि हमारे देश का भविष्य, जो युवा पीढ़ी है, वो संभल सके, महान बन सके। इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो उस योग के साथ साथ सभी भाई बहनें इस दिन पर एक घंटा सवेरे, एक घंटा शाम को स्पिरिचुअल वाइब्रेशंस भी चारों ओर फैलाएँगे, सारे संसार में फैलाएँगे। और इसके लिए सारा दिन अशरीरी होने का अभ्यास करना है। मैं आत्मा मस्तक सिंहासन पर विराजमान हूँ। अपने तेजस्वी स्वरूप को देखते हुए बार बार अपने को गुड फीलिंग देनी है कि मुझसे चारों ओर शांति के, प्योरिटी के, शक्तियों के, सुखों के, प्यार के वाइब्रेशंस फैल रहे हैं। मैं आत्मा एक महान आत्मा हूँ, इस सृष्टि का श्रृंगार हूँ। मैं भ्रकुटी की कुटिया में विराजमान हूँ। मैं स्वराज्य अधिकारी हूँ। ये सब अभ्यास बहुत अच्छा सारा दिन करते रहेंगे क्रम में और चलते फिरते, और फिर अपना कनेक्शन जोड़ेंगे अपने सुप्रीम फादर से, जो हमारे परम पिता हैं, जो प्यार के सागर हैं। पहली गुड फीलिंग उनको देंगे कि वो हमारे हैं, हमारे अपनापन उनसे फील करेंगे, बढ़ाएँगे इसको। वो मेरा है। जो भाग्य विधाता है वो तो मेरा माता पिता है, जो सर्वशक्तिवान है वो तो मेरा अपना है, जो प्यार का सागर है उसका तो सारा ही प्यार मेरे लिए है, जो शांति का सागर है उसकी संपूर्ण शांति मुझे अपने में समा लेनी है। और फिर उसके स्वरूप को परमधाम में देखते हुए बहुत अच्छी, बहुत देर तक, कुछ ज़्यादा देर तक उसके स्वरूप पर मन बुद्धि को स्थिर करेंगे और फिर फील करेंगे उससे पावरफुल एनर्जी हम में समा रही है, हमको आ रही है और हमसे चारों ओर फैल रही है। इससे हमें अपनी मानसिक शांति भी बहुत प्राप्त होगी, हमारा मनोबल बहुत बढ़ेगा, सफलता हमारे आगे पीछे घूमेगी, निराशाओं के काले बादल छंट जाएंगे, हमसे सबको प्रेम भरी आत्मिक दृष्टि मिलेगी और इस संसार में एक सुंदर माहौल हम क्रिएट करने में सफल हो जाएंगे और वो है स्पिरिचुअलिटी, आध्यात्मिकता। तो आज का दिन बहुत ही उमंग उत्साह से आप सभी मनाएंगे, बहुत खुशियों से सारा दिन अभ्यास करेंगे और संकल्प करेंगे भारत का ये प्राचीन राजयोग सारे विश्व में शांति स्थापित करे और सभी को आत्म जागृति प्रदान करे, सबका नाता परम पिता से जुड़ जाए। यही आज के दिन की शुभ भावनाएं हैं, शुभकामनाएं हैं।
तो आप सबको बहुत बहुत थैंक्स. ओम शांति।